दुनिया में चाईना के सामान का सबसे बड़ा खरीदार भारत है, लेकिन चाईना ने हमेशा दोस्ती पाकिस्तान से निभा भारत को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की। लेकिन अब भारत के लोग चाईना की नीतियों को पहचान गए हैं, इसलिए पूरे भारत में चाईनीज सामान का बहिष्कार करना शुरू कर दिया है। इसकी शुरुआत आज अंबाला शहर से विधायक असीम गोयल ने खुद अपनी टीम के साथ मिट्टी के दिए बेच की। इस मौके विधायक ने न केवल सामान बेचा बल्कि लोगों से आग्रह भी किया कि वह चाईनीज सामान को ना खरीदे क्योंकि इसका आर्थिक नुकसान भारत की अर्थव्यवस्था को ही उठाना पड़ता है। असीम गोयल ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि ये मुहिम सिर्फ यही नहीं रुकेगी, इस मुहिम को आगे लेकर जाएँगे।
बिल्कुल ये मुहिम कोई एक त्यौहार के लिए नहीं है, लेकिन Diwali हमारे भारत का सबसे बड़ा त्यौहार है और सिंबॉलिक हमने अपने विचार को Diwali के ऊपर प्रकट किया ताकि चाइना के जो बिक्री है उसको Diwali के ऊपर सबसे ज़्यादा असर पहुंच सके और ये लगातार चलने वाली मुहिम है, इसको हम रुकने नहीं देंगे।
विधायक ने लोगों से अपील की कि वे अपने देश की मिट्टी से बने सामान को ही इस त्योहार पर इस्तेमाल करें क्योंकि इसमें हमारे देश के शहीदों का खून मिला है और चीन उसका अपमान करने में जुटा है और यही पैसा पाकिस्तान को दे चीन भारत को नुकसान पहुँचा रहा है।
हमने तो आज एक विचार रखा कि जो ये मिट्टी हमारे देश की मिट्टी है और इस देश की मिट्टी से ही हम अपने देश के त्योहारों की खुशी मनाएँ। चाइना का सामान जो हमारे इस देश की मिट्टी के अंदर जो हमारे शहीदों का खून मिला हुआ है उसका अपमान करने का काम कर रहा है। हमारे जो सैनिक सीमाओं पे रक्षा कर रहे हैं उनकी, उनको, उनकी जान लेने का काम जो चाइना का पैसा कर रहा है वो पाकिस्तान की मदद चाइना ने करके एक बड़ी घिनौनी हरकत की है। और हमने आज इस दीपमाला के त्यौहार के ऊपर कि दीपमाला यानी दीपों की माला, इस दीप को ज़्यादा से ज़्यादा खरीदें और चाइना की जो सामग्री है, चाइना का पटाखा है, चाइना की लाइट है, उसका बहिष्कार करें। इसके लिए आज हमारी पूरी टीम ने एक बड़ा कार्यक्रम यहाँ कुम्हार मोहल्ला अंबाला शहर में आयोजित किया और बहुत अच्छे स्तर पे इसका प्रभाव देने को, देखने को मिल रहा है। लोगों को आज हमारी पूरी टीम प्रेरित कर रही है कि इस Diwali के ऊपर चाइना का पटाखा और चाइना की लाइट, इसका हम बहिष्कार करें, मिट्टी के दियों को खरीदें।
चीन के सामान के प्रयोग की वजह से भारत की अर्थव्यवस्था को काफी नुकसान पहुँचा। वहीं मिट्टी का सामान बनाने वाले छोटे कारीगर लगभग खत्म हो गए थे, लेकिन अब विधायक की शुरुआत से उन्हें बल मिला है, उनकी खुशी का ठिकाना नहीं। चाइनीज सामान के प्रति लोगों के बढ़ते रुझान को देखते हुए मिट्टी का सामान बनाने वालों ने अपने दियों को और भी सुंदर बनाने की कोशिश की ताकि लोगों को इस और आकर्षित हों और देश की संस्कृति से जुड़े। भारत की मिट्टी से बने सामान को घर की सजावट व पूजा में इस्तेमाल करें। आज अंबाला में जब विधायक असीम गोयल ने दिए बेचे तो लोगों ने जमकर खरीदारी की और प्रण लिया कि वह सिर्फ Diwali पर ही नहीं, वैसे भी चाइनीज सामान का प्रयोग नहीं करेंगे।